दोस्तों नमस्कार, आपका अपना ही चैनल CTET Raja में आपका स्वागत है। आज हम लोग लेंगे NCERT का नोट्स, history डिजिटल नोट्स। इससे पहले का पांच क्लास है, उसको ज्वाइन करिए। आज हम लोग सिक्स क्लास को शुरू करते हैं। मंगोल इतिहास में सबसे प्रसिद्ध पशुचारी, नोट डाउन करेंगे, सबसे प्रसिद्ध पशुचारी शिकारी संग्राहक जनजाति मंगोल की थी। वो मध्य एशिया के घास के मैदान, स्टेपी और थोड़ा उत्तर की ओर वन प्रांतों में से बसे हुए 1206 में चंगेज खान ने मंगोलों और तुर्की जनजातियों में एकता पैदा करके उन्हें एक शक्तिशाली सैन्य बल में बदल डाला। अपनी मृत्यु के समय 1227 वह एक सुविस्तृत प्रदेश का शासक था। उसके उत्तराधिकारियों ने एक विशाल साम्राज्य खड़ा किया। अलग-अलग समय में इसके अंतर्गत रूस, पूर्वी यूरोप, चीन तथा मध्य पूर्व का खासा बड़ा हिस्सा शामिल था। मंगोलों के पास सुसंगठित सैन्य प्रशासनिक व्यवस्था थी। यह विभिन्न जातियों और धार्मिक समूह के समर्थन पे आधारित थी। नोट डाउन करेंगे। अब देखेंगे चेर और मलयालम भाषा का विकास। जी हाँ, महोदयपुरम का चेर राज्य प्रायद्वीपीय के दक्षिण पश्चिमी भाग में, जो आज के केरल राज्य का एक हिस्सा है, 9वीं शताब्दी में स्थापित किया गया था। संभवतः मलयालम भाषा इसके इलाके में बोली जाती थी। शासकों ने मलयालम भाषा एवं लिपि का प्रयोग अपने अभिलेखों में भी किया। वस्तुतः इस भाषा का प्रयोग उपमहाद्वीपीय के सरकारी अभिलेखों और क्षेत्रीय भाषा के प्रयोग में सबसे पहले उदाहरणों में से एक था। नोट डाउन करेंगे, official language and local language दोनों में यह इंपॉर्टेंट था। अब चेक करेंगे 14वीं शताब्दी का एक ग्रंथ लीला तिलकम, जो व्याकरण तथा काव्यशास्त्र विषयक है, मणिप्रवालम शैली में लिखा गया है। मणिप्रवालम का शाब्दिक अर्थ होता है हीरा और मूंगा, जो कि यहाँ के दो भाषाओं संस्कृत तथा क्षेत्रीय भाषा के साथ साथ प्रयोग की और संकेत करता है। नोट डाउन करेंगे। अब देखेंगे शासक और धार्मिक परंपराएं। जी हाँ, इनसे कुछ चीजों को देखते हैं। 12वीं शताब्दी के गंग वंश के एक अत्यंत प्रतापी राजा अन-, अनंत वर्मन ने पुरी में पुरुषोत्तम जगन्नाथ, जगन्नाथ का शाब्दिक अर्थ है दुनिया का मालिक, जो कि विष्णु का पर्यायवाची है, के लिए एक मंदिर बनवाने का निश्चय किया। जगन्नाथ मूलतः एक स्थानीय देवता है, जिन्हें आगे चल के विष्णु का रूप मान लिया गया था। उसके बाद 1230 में राजा अनंगभीग ने तृतीय, राजा अनंगभीग तृतीय ने अपना राज्य पुरुषोत्तम जगन्नाथ को अर्पित कर दिया और स्वयं को जगन्नाथ का प्रतिनियुक्त घोषित कर दिया। नोट डाउन करेंगे, काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब देखेंगे राजपूत और शूरवीरता की परंपराएं। देखेंगे ब्रिटिश लोग उन क्षेत्रों को जहां आज का अधिकांश राजस्थान स्थित है राजपूताना कहते थे। इससे ये समझा जाता है कि इस क्षेत्र में अधिकांश लोग राजपूत थे। राजस्थान में राजपूतों के अलावा अन्य लोग भी रहते थे। तथापि अक्सर यह माना जाता है कि राजपूतों ने राजस्थान पर एक विशिष्ट संस्कृति प्रदान की।
लगभग आठवीं शताब्दी से आज के राजस्थान के अधिकांश भाग पे विभिन्न परिवारों के राजपूत राजाओं का शासन रहा। पृथ्वीराज एक ऐसा ही शासक था। ये शासक ऐसे सूरवीरों को आदर्श को अपने हृदय में संयोजित संजोए रखते थे जिन जिन्होंने रण क्षेत्र में बहादुरी से लड़ते हुए अक्सर मृत्यु का भी वरण किया, मगर पीठ नहीं दिखाई। नोट डाउन करेंगे। अब देखेंगे कत्थक। कत्थक कहाँ से इनका निर्माण हुआ, कहाँ पे है। कत्थक शब्द कथा शब्द से निकला, जिसका प्रयोग संस्कृत तथा अन्य भाषाओं के कहानी के लिए किया जाता है। कत्थक मूल रूप से उत्तर भारत के मंदिरों में कथा यानी कि कहानी सुनने वाले की एक जाति थी। कथाकार हाव भाव तथा संगीत से अपने कथावाचन को अलंकृत किया करते थे। पंद्रहवीं सोलहवीं शताब्दी में भक्ति आंदोलन के प्रसार के साथ कत्थक एक विशिष्ट नृत्य शैली का रूप धारण कर लिया। पंद्रहवीं सोलहवीं शताब्दी में नोट डाउन करेंगे। राधा कृष्ण पौराणिक आख्यान कहानी लोक नाटक के रूप में प्रस्तुत किए जाते थे, जिन्हें हम रासलीला कहते थे। उन्हें हम क्या कहते थे? रासलीला कहते थे। रासलीला में लोक नृत्य के साथ साथ कत्थक कथाकार के मूल हाव भाव भी जुड़े होते थे। आगे चलकर यह दो परंपरा अर्थात घरानों में फूला फला राजस्थान जयपुर के दरबारों में भी और लखनऊ में अवध के अंतिम नवाब बाल वाजिद अली शाह के संरक्षण में यह काफी फला फूला और उभरा। अब देखेंगे नृत्य का रूप और शास्त्रीय भरतनाट्यम तमिलनाडु का, कथकली केरल का, ओडिशी में उड़ीसा, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश, मणिपुरी मणिपुर में। नोट डाउन करेंगे ये नृत्य। अब देखेंगे लघु चित्र से कुछ चीजों को देखेंगे। लघु चित्र छोटे आकार के चित्र होते हैं, जिन्हें आमतौर पे जल रंगों से कपड़े या कागज पे चित्रित किया जाता है। प्राचीनतम लघु चित्र ताल पत्रों अथवा लकड़ी के तख्तियों पे चित्रित किए जाते थे। इनमें से सर्वाधिक सुंदर चित्र जो कि पश्चिम भारत में पाए जाने वाला जैन ग्रंथों में सचित्र बनाए बनाने के लिए प्रयोग किया जाता था। मुगल बादशाह अकबर, जहांगीर, शाहजहां की ने अत्यंत कुशल चित्रकारों को संरक्षण प्रदान भी किया। नोट डाउन करेंगे। अब देखेंगे सत्रहवीं शताब्दी के बाद कुछ चीजें। सत्रहवीं शताब्दी के बाद वाले वर्षों में आधुनिक हिमाचल प्रदेश के इर्द गिर्द हिमालय की तलहटी के इलाकों में लघु चित्रकला की एक साहसपूर्ण भाव प्रवण शैली का विकास हो गया। बसोहली शैली कहा, जिसे हम बसोहली शैली कहा जाता है। यह जो सबसे लोकप्रिय पुस्तक चित्रित की गई थी वो था भानुदत्त की रसमंजरी। नोट डाउन करेंगे, सबसे फेमस था भानुदत्त की रसमंजरी। पीर, पीर फारसी भाषा का शब्द है जिसका अर्थ है आध्यात्मिक मार्गदर्शन, और जीववाद का अर्थ है यह मानता, आ, मानना होता है कि पेड़ पौधे, जड़ वस्तुओं और प्राकृतिक घटना में भी जीवात्मा है। नोट डाउन करेंगे। अब देखेंगे मछली को भोजन के रूप में, काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। मछली पकड़ना बंगाल के लोगों का प्रमुख धंधा रहा है और बंगाली साहित्य में मछली का स्थान स्थान पे उल्लेख मिलता है। मंदिरों और बौद्ध विहारों की दीवारों पर जो मिट्टी की पट्टियाँ लगी हैं उनमें भी मछलियां को साफ करते हुए और टोकरियों में भरकर बाजार ले जाते हुए दर्शाया गया। ब्राह्मणों को भी सामिष भोजन करने की अनुमति नहीं थी, लेकिन स्थानीय आहार में मछली की लोकप्रियता को देखते हुए ब्राह्मण धर्म के विशेषज्ञ ने बंगाली ब्राह्मणों के लिए इस निषेध को भी ढील दे दिया कि ब्राह्मण भी मछली खा सकते हैं। बुद्ध धर्म पुराण, जो कि बंगाल में रचित तेरहवीं शताब्दी का संस्कृत ग्रंथ है, स्थानीय ब्राह्मणों को कुछ खास किस्म की मछली खाने की अनुमति दे दी गई थी। नोट डाउन करेंगे, काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब देखते हैं मुगल साम्राज्य का पतन। नादिर शाह ने सत्रह सौ उनचालीस में दिल्ली पर आक्रमण किया और संपूर्ण नगर को लूट कर वह बड़ी भारी मात्रा में धन दौलत ले गया। तख्ते ताउस यानी कि मयूर सिंहासन को भी लूट कर अपने साथ ले गया। नादिर शाह के आक्रमण के बाद अफगान शासक अहमद शाह अब्दाली के आक्रमण का तांता लगा रहा। उन्हें उसने सत्रह सौ अड़तालीस सत्रह सौ इकसठ के बीच पांच बार उत्तरी भारत पे आक्रमण किया और लूटपाट मचाई। अठारहवीं शताब्दी के दौरान मुगल साम्राज्य धीरे धीरे कई स्वतंत्र क्षेत्रीय राज्यों में बिखर गया। नोट डाउन करेंगे। अब देखेंगे महत्वपूर्ण राज्यों में से एक था अवध का समृद्धशाली प्रदेश, जो कि गंगा नदी के उपजाऊ मैदान में फैला हुआ था। उत्तरी भारत तथा बंगाल के बीच व्यापार का मुख्य मार्ग उसी से होके गुजरता था। अब देखेंगे बंगाल। मुर्शिद कुली खान बंगाल के नायब थे, यानी कि प्रांत के सूबेदार के प्रतिनियुक्त थे। मुर्शिद कुली खान औपचारिक रूप से सूबेदार कभी नहीं बना। उनके बहुत जल्द सूबेदार के पद से जुड़ी हुई सत्ता अपने हाथ में ले ली थी। राज्य के साहूकारों के बीच हैदराबाद तथा अवध में जो घनिष्ठ संबंध था वह अलीवर्दी खान के शासनकाल सत्रह सौ चालीस से लेकर सत्रह सौ छप्पन में बंगाल में भी स्पष्ट दिखाई दिया। उस, उसके शासनकाल में जगत सेठ साहूकार घराना अत्यंत समृद्धशाली हो गया। नोट डाउन करेंगे। अब देखेंगे राजपूत अंबर और जोधपुर के राजपूत राजघरानों ने गुजरात और मालवा के लाभदायकों सूबों की सूबेदारी का दावा किया। जोधपुर के राजा अजीत सिंह को गुजरात की सूबेदारी और अंबर के सवाई राजा जयसिंह को मालवा की सूबेदारी मिल गई। बादशाह जहांदार शाह ने सत्रह सौ तेरह में इन राजाओं के इन पदों का नवीनीकरण कर दिया। जोधपुर का राजघराना नागौर की जीत ली और उन्होंने राज्य में अपने राज्य में मिला लिया। दूसरी ओर अंबर ने भी बूंदी के बड़े बड़े हिस्से पर अपना कब्जा कर लिया। सवाई राजा जयसिंह ने जयपुर में अपनी नई राजधानी स्थापित किया। उसने सत्रह सौ बाईस में आगरा की सूबेदारी दे दी गई। सत्रह सौ चालीस के दशक में राजस्थान मराठों के अभियान ने इन राजवाड़ों पर भारी दबाव डालना शुरू कर दिया, जिससे उनका अपना विस्तार आगे होना रुक गया। नोट डाउन करेंगे। अब देखेंगे अंबर के शासक सवाई जयसिंह दिल्ली, जयपुर, उज्जैन, मथुरा और वाराणसी में पांच खगोलीय वेधशालाओं का निर्माण किया। जंतर मंतर के नाम से विख्यात इन वेधशालाओं में खगोलीय पिंडों के अध्ययन हेतु भी कई उपकरण मिले हैं। नोट डाउन करेंगे। 1732 एक फारसी वृत्तांत राजा जयसिंह का वर्णन। राजा जयसिंह अपनी सत्ता की चरम पर थे, ठीक है, चरम पर थे। बारह वर्ष के लिए वो आगरे के सूबेदार रहे और पाँच या छह वर्ष के लिए मालवा के उनके पास विशाल सेना, तोपखाना तथा भारी मात्रा में धन संपदा थी। उनका प्रभाव दिल्ली से लेकर नर्मदा के तट तक फैला हुआ था। कई राजपूत शासकों ने मुगल का उत्तराधिकार स्वीकार किया था, लेकिन मेवाड़ एकमात्र ऐसा राजपूत राज्य था जिससे मुगल सत्ता को चुनौती दे दी थी। राणा प्रताप पंद्रह में उदयपुर मेवाड़ के बड़े बड़े क्षेत्र को नियंत्रण के साथ मेवाड़ की राजगद्दी पे आसीन हुए। राणा प्रताप के पास मुगल अधिराजस्व को स्वीकार करने के लिए कई दूतों को भेजा, लेकिन अपने निर्णय पे वो दृढ़ रहे, मतलब अड़े रहे। अब देखेंगे सिख के धर्म से कुछ पॉइंट्स को देखेंगे। गुरु गोविंद सिंह ने सोलह सौ निन्यानवे में खालसा पद की स्थापना की। गुरु गोविंद सिंह ने स्थापना से पूर्व और उसके पश्चात राजपूत और मुगल शासकों के खिलाफ कई लड़ाइयां भी लड़ी। 1708 में गुरु गोविंद सिंह की मृत्यु के बाद बाद बंदा बहादुर के नेतृत्व में खालसा ने मुगल सत्ता के खिलाफ विद्रोह किया। उन, उन्होंने बाबा गुरु नानक और गुरु गोविंद सिंह के नामों वाले सिक्के गढ़कर अपने शासन को सार्वभौम बताया। सल, सतलुज और यमुना नदी के बीच में क्षेत्रों में उन्होंने अपने प्रशासन की स्थापना की। 1715 में बंदा बहादुर को बंदी बना लिया गया और 1716 में उसे मार दिया गया। काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अठारहवीं शताब्दी में सिखों ने अपने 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 आप को पहले जंथों में, बाद में मिसलों में संगठित किया। इन जंथों और मिसलों के संयुक्त सेनाएं दल खालसा कहलाती है। यह क्या कहलाती है? दल खालसा। दल खालसा की बैठक में सामूहिक निर्णय के लिए, जिससे गुरुमत्ता गुरु के प्रस्ताव कहा जाता है, सिखों ने राखी व्यवस्था स्थापित की। महाराजा रणजीत सिंह ने विभिन्न सिख समूह में फिर से एकता कायम करने के लिए सत्रह सौ निन्यानवे में लाहौर को अपना राजधानी बना लिया। अब देखेंगे मराठा। मराठा राज्य एक अन्य शक्तिशाली क्षेत्र का राज्य था। सत्रहवीं शताब्दी के अंत तक दक्कन में शिवाजी के नेतृत्व में एक शक्तिशाली राज्य के का उदय शुरुआत हुआ, जिससे अंततः एक महारा मराठा राज्य की स्थापना हुई। शिवाजी का जन्म 1630 में शाहजी और जीजाबाई से हुआ। अपनी माता और अभिभावक दादा कोंडदेव के मार्ग निर्देशन में शिवाजी कम उम्र में ही विजय पथ पर निकले और जावली पर कब्जा किया। उन्होंने उन्हें मावला पठारों का अभिवा-, अभिवादित मुखिया बना दिया गया, जिससे उनके क्षेत्र विस्तार का पथ प्रशस्त किया। बीजापुर और मुगल के खिलाफ उनके कारनामों ने उन्हें विख्यात व्यक्ति बना दिया। वो अपने विरोधियों के खिलाफ गुर्रिला युद्ध कला का भी प्रयोग किया। गुर्रिला युद्ध कला। चौथ सरदेशमुखी पर आधारित राजस्व संग्रह प्रणाली भी प्रणाली की सहायता से उन्होंने एक मजबूत मराठा राज्य का नींव रख दिया। नोट डाउन करेंगे। शिवाजी 1627 से 1680 ने शक्तिशाली योद्धा परिवार देशमुखों की सहायता में से एक राज स्थायी राज का स्थापना की। अत्यंत गतिशील कृषक पशुचारक कुनबी मराठों के सेना के मुख्य आधार बन गया। शिवाजी ने प्रायद्वीपीय में मुगल को चुनौती देने के लिए इन सैन्य बल का प्रयोग किया। शिवाजी की मृत्यु के पश्चात मराठा राजा में प्रभावी शक्ति चितपावन ब्राह्मणों में से एक परिवार के हाथ में रही, जो कि शिवाजी के उत्तराधिकारियों के शासनकाल में पेशवा यानी कि प्रधानमंत्री के रूप में अपना सेवा देता रहा। 1720 के दशक में मालवा में मराठा अभियान ने उस क्षेत्र में स्थित शहरों का विकास व समृद्धि को कोई हानि नहीं पहुंचे। उज्जैन सिंधिया के संरक्षण में और इंदौर होलकर के आश्रय में फलता फूलता रहा। यह शहर तरह एक हर तरह से बड़े और समृद्धशाली थे। वह महत्वपूर्ण वाणिज्यिक एवं सांस्कृतिक केंद्रों के रूप में कार्य कर रहे थे। मराठा के द्वारा इन पे नियंत्रित इलाकों में व्यापार के नए मार्ग खुलने लगे। चंदेरी के क्षेत्र में उत्पादित रेशम वस्त्रों को मराठा की राजधानी पुणे में नया बाजार में मिला। नोट डाउन करेंगे, रेशम सबसे पहला पुणे में नया बाजार में मिला। नोट डाउन करेंगे। अब देखेंगे बाजीराव प्रथम। बाजीराव प्रथम को देख चेक करेंगे। बाजीराव प्रथम बाजीराव बल्लाल के नाम से भी जाना जाते थे। पेशवा बालाजी विश्वनाथ के पुत्र भी थे। वह एक महान मराठा सेनापति भी थे। उन्हें विंध्य के पार मराठा राज्य के विस्तार का श्रेय प्राप्त है। मालवा, बुंदेलखंड, गुजरात और पुर्तगालियों के खिलाफ सैन्य अभियान के लिए भी जाने जाते थे। चौथा कर जमींदारों द्वारा वसूले जाने वाला भूराज्य 25% दक्कन में इनको मराठा वसूलते थे। नोट डाउन करेंगे चौथ कर। सरदेशमुखी कर। अब सरदेशमुखी कर क्या? दक्कन के मुख्य राजस्व संग्रहकर्ता को दिए जाने वाला भू राजस्व का 9 से 10% सरदेशमुखी कर है और 25% चौथ कर है, चौथ कर है। नोट डाउन करेंगे। अब देखेंगे जाट। जाटों ने सत्रहवीं और अठारहवीं शताब्दी में सत्ता सुदृढ़ की, मतलब उसमें अपना बल, बल थल से अपना वर्चस्व बनाया। अपने नेता चुंडामन के नेतृत्व में उन्होंने दिल्ली के पश्चिम में स्थित क्षेत्रों में अपना नियंत्रण कर लिया। 1680 के दशक में आते आते उनका प्रभुत्व दिल्ली और आगरा के दो शहरों में के बीच क्षेत्रों में होना शुरू हो गया। जाट समृद्ध कृषक थे, जाट समृद्ध कृषक थे। उन्होंने अपना प्रभुत्व क्षेत्र पानीपत तथा बल्लभगढ़ जैसे शहर महत्वपूर्ण व्यापारिक केंद्र बन गया। सूरजमल के राजा भरतपुर शक्तिशाली राज्यों में के रूप में उभरा। भरतपुर का किला काफी हद तक पारंपरिक शैली में बनाया गया था। वही दिंग में जाटों ने अंबर और आगरा की शैलियों में समन्वय करते हुए एक विशाल बाग महल बनवाया। साहू वास्तुकला से जिन रूपों में पहली बार शाहजहां के युग में जोड़ा गया था, दिग की इमारतें उन्हीं रूपों का एक नमूना है। दिग की इमारतें नोट डाउन करेंगे। अब देखेंगे जाटों की शक्ति सूरजमल के समय प्राणकाष्ठा पे पहुंची। सत्रह सौ छप्पन सत्रह सौ तिरसठ के दौरान भरतपुर जाट राज्यों को आधुनिक राजस्थान में संगठित किया। सूरजमल के राजनीतिक नियंत्रण में जो क्षेत्र शामिल थे उसमें आधुनिक पूर्वी राजस्थान, दक्षिणी हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, दिल्ली भी शामिल थे। सूरजमल ने कई किलों और महल बनवाए, जिसमें भरतपुर का प्रसिद्ध लोहागढ़ का किला इस क्षेत्र में बने सबसे मजबूत किलों में से एक था। नोट डाउन करेंगे, सबसे मजबूत किलों में से एक था, किलो में से। अब दोस्तों अब देखेंगे फ्रांस, फ्रांसीसी क्रांति, भारतीय इतिहास, इनको चेक करके वीडियो को एंड करेंगे ताकि वीडियो लंबा ना हो। फ्रांसीसी क्रांति सत्रह सौ नवासी से लेकर सत्रह सौ चौरानवे तक चला। अठारहवीं शताब्दी में भारत की विभिन्न राज्यों व्यवस्था में जनसाधारण को अपनी अपनी सरकार के कार्यों में हिस्सा लेने का अधिकार नहीं था। ऐसे स्थिति में पश्चिम दुनिया में अठारहवीं शताब्दी के आखिरी दशक तक बनी हुई अमेरिकी सत्रह सौ छिहत्तर से लेकर सत्रह सौ इक्यासी और फ्रांसीसी क्रांतियों ने इन स्थितियों को साथ साथ अभिजात वर्ग, सामाजिक राजनीतिक प्राधिकारों को चुनौती दी। फ्रांसीसी क्रांति के दौरान मध्य वर्ग के किसान शिल्प और शिल्पकार, पादरीगण पादरीगण और अभिजात के विशेष विशेष विशेषाधिकारों के खिलाफ लड़ाई लड़ी। उनका मानना था कि समाज में किसी भी समूह के जन्मसिद्ध प्राधिकार नहीं होने चाहिए, बल्कि लोगों को सामाजिक स्थिति योग्यता पर निर्भर करनी चाहिए। फ्रांसीसी क्रांति के दार्शनिक ने भी यह सुझाया कि सभी के लिए समान कानून, समान अवसर होने चाहिए। उनका यह भी कहना था कि सरकार की सत्ता लोगों से बननी चाहिए और जनता को सरकार के कार्यों में भूमिका अदा करने का अधिकार होना चाहिए। फ्रांसीसी और अमेरिकी क्रांतियों जैसे आंदोलन ने धीरे-धीरे प्रजाओं को नागरिकों में बदल डाला।
अब देखेंगे इंडियन history, भारतीय इतिहास। 1817 में स्कॉटलैंड स्कॉटलैंड के अर्थशास्त्री और राजनीतिक दार्शनिक जेम्स मिल ने तीन विशाल खंडों में a history of British India को डिवाइडेड किया नामक एक किताब लिखी। इस किताब में उन्होंने भारत के इतिहास को हिंदू, मुस्लिम और ब्रिटिश इन तीनों काल में खंडित कर दिया, मतलब इन्होंने डिवाइड कर दिया हिंदू, मुस्लिम और ब्रिटिश कालों में। इतिहास इतिहासकार भारतीय इतिहास को आमतौर पर प्राचीन, मध्यकालीन और आधुनिक काल में बांटकर देखते थे। इन विभाजन की भी अपनी समस्याएं हैं। इतिहास को इन खंडों में बांटने की यह समझ भी पश्चिम से आई। नोट डाउन करेंगे। पश्चिम में आधुनिक काल में विज्ञान, तर्क, लोकतंत्र, मुक्ति और समानता जैसी आधुनिक की ताकत के विकास का युग माना जाता है। उसके लिए मध्यकालीन समाज में समाज थे जहां आधुनिक समाज की विशेषताएं नहीं थी। नोट डाउन करेंगे दोस्तों। आगे हम लोग अपने आगे नेक्स्ट वीडियो में, वीडियो काफी लंबा होगा, औपनिवेशीकरण, सर्वेक्षण, इनको कंप्लीट करते हुए नेक्स्ट सेशन को लेंगे। दो से तीन वीडियो में पूरा history कवर हो जाएगा। चैनल पे आपको 2011 से लेकर 21 तक का previous year paper, digital class content आसान शब्दों में और कम समय में आप अगर कर लोगे तो इस बार का CTET स्मूथली ट्रिकी में मैजिकल तरीके से फर्स्ट अटेम्प्ट आप निकालोगे। CTET का बनना है राजा। सब्सक्राइब करें CTET Raja. जय हिंद, जय भारत।